Hello everyone, welcome to my channel. कैसे हो आप सब? आशा करती हूँ आप अपने घरों में ठीक होंगे और हम लोग भी सब ठीक हैं यहाँ पे। और आज मैं बताने वाली हूँ, देखिए ये जो मैंने कल अस्तर वाला सूट कटिंग किया था ना, आज मैं आपको इसकी स्टिचिंग बताऊंगी किस तरीके से हम अस्तर वाले सूट की सिलाई करते हैं। अगर आप लोगों ने अस्तर वाले सूट की जो कटिंग है नहीं देखी है वीडियो, तो मैं जो इसकी लिंक है ना Description में डाल दूँगी। आइए फिर इसकी स्टिचिंग स्टार्ट करते हैं।
देखिए दोस्तों, अब क्या करना है, सबसे पहले तो मैं ये किनारियों पे सिलाई लगा दूंगी। देखिए नीचे डेढ़ इंच की सिलाई लगा देनी है और उसके बाद ना चारों तरफ से इसको कच्चा कर लूँगी। देखिए दोनों को ही, इसको भी और इसको भी। तो मैं पहले इसको कच्चा कर लेती हूँ।
तो दोस्तों अब हमने क्या करना है, जो किनारी है ना नीचे की, उसको हमने डेढ़ इंच तक फोल्ड कर देना है। उसके बाद दूसरे साइड वाले अस्तर में भी डेढ़ इंच की ही सिलाई लगा देंगे। दोनों साइड के अस्तर में देखिए सिलाई लगा दी है मैंने। अब क्या करना है, देखिए ये अस्तर है और मेन फैब्रिक दोनों ही हमने साथ में रख लेना है और दोनों में ही सिलाई लगा देनी है। देखिए कच्ची सिलाई लगा देंगे पूरे अस्तर में। सिलाई इसलिए लगाई जाती है अस्तर में क्योंकि जब हम फिटिंग का निशान लगाएंगे, गला बनाएंगे, बाजू जोड़ेंगे ना, जो अस्तर है हमारा हिले नहीं, इसीलिए हमने पूरे अस्तर में सिलाई लगानी होती है। तो अब मैं ना दोनों साइड के अस्तर में सिलाई लगा देती हूँ इसी तरीके से। देखिए ये। उसके बाद क्या करना है, मैंने ना दो चुन्नटें डालनी है, दो आगे वाले भाग में डालेंगे और दो बैक साइड पे डालेंगे। देखिए ये इस तरीके से मैंने सात इंच का निशान लगाया था ना, पहले आपको बताया था जो नेक्स्ट वाली वीडियो थी, तो उसी पे ही हमने सिलाई लगा लेनी है। देखिए आधा इंच का मार्जिन छोड़ते हुए हमने सिलाई लगा देनी है इस तरीके से। जो ये बीच का जो प्लेट्स हम डालते हैं ना, उस पर देखिए जैसे हम धनुष का आकार नहीं होता है उसी तरीके से प्लेट डलता है। जो मैं नेक्स्ट वाली वीडियो बनाऊंगी ना उसमें आपको अच्छे से दिखाऊंगी, फिर भी आप देख सकते हो। देखिए मैं कैसे निशान पे ही सिलाई लगा रही हूँ। देखिए ये हल्की सी गोलाई देके आधे इंच की, और ये मैंने प्लेट से डाल दी है। अब हमने क्या करना है, जो उसके बाद देखिए नीचे से ना हमने डेढ़ इंची इसको फोल्ड कर देना है। ये मेरी कुर्ती है इसीलिए मैंने डेढ़ इंच कपड़ा रखा था फोल्डिंग के लिए। अगर ये मेरा सूट का कपड़ा होता ना, मैं दो इंच कपड़ा रखती फोल्डिंग के लिए और उस पर कच्ची सिलाई लगाने के बाद मैं तुरपन कर देती, बट ये मेरी कुर्ती है ना इसीलिए मैंने डेढ़ इंच ही कपड़ा रखा है। और देखिए मैं इस पर पक्की ही सिलाई लगा दे रही हूँ, इस पर मैं तुरपन नहीं करूँगी। अगर आप सूट की सिलाई कर रहे हो ना तो दो इंच कपड़ा रख लेना यहाँ पे फोल्डिंग के लिए और कच्चा करने के बाद उस पर तुरपन कर लेना। देखिए इतना ही कपड़ा था मेरा, ये कुर्ती का कपड़ा है इसीलिए देखिए इतना ही कपड़ा आया है। और देखिए इसी तरीके से मैंने फोल्ड करके इसको और यहाँ पे पक्की सिलाई लगा दी। उसके बाद यहाँ पे कोई हमको तुरपन करने की ज़रूरत नहीं है।
उसके बाद हमने क्या करना है, गला बनाना है। गला बनाने के लिए देखिए ये अस्तर का कपड़ा है, ये हमने जो गला काटा था ना उसके साइड से बचा हुआ है, इसको हमने देखिए तिरछा इस तरीके से काट लेना है। ये करीबन डेढ़ इंच तक इसकी जो चौड़ाई है डेढ़ इंच होगी। एक दो पीस हमने इस तरीके से कट कर लेने हैं। और देखिए मैंने ना दोनों साइड के लिए काट लेने हैं, फ्रंट साइड के लिए भी बैक साइड के लिए। ये मैं अपने लिए कुर्ती बना रही हूँ ना, इसीलिए मैं बुकरम पे नहीं काट रही हूँ। जो इसका गला है इसी तरीके से हमने बना लेना है। देखिए अस्तर से ही गला बना देंगे। अगर ये मेरी सूट होती ना तो मैं उसके लिए बुकरम पे कपड़ा काटती। और देखिए हमने ना इस तरीके से ज्वाइन करना है। थोड़ा ध्यान से देखना आप लोग मैं किस तरीके से ना ज्वाइन कर रही हूँ इसको, क्योंकि ये हमने ना रैप में काटना पड़ता है और रैप में ही जोड़ना पड़ता है। देखिए ये हमने ना जो ये इसका टेढ़ा वाला हिस्सा होता है, देखिए इस तरीके से इसके ऊपर ये दूसरा वाला इस तरीके से रख लेंगे और यहाँ पे देखिए ऊपर से हमने सिलाई लगा लेनी है और एक सिलाई हमने
इसके ऊपर से लगानी होती है ताकि कपड़ा बैठ जाए।
होती है। तो देखिए ये उसके बाद इसको देखिए दो फोल्ड कर देना है और इसके ऊपर ना आधे इंच की सिलाई लगा देनी है। देखिए पूरे में ही हमने ना आधे इंच की सिलाई लगा देनी है। जैसे हमने इसकी सिलाई की ना, देखिए दूसरे साइड के लिए भी हमने इसी तरीके से सिलाई लगा देनी है। आप लोग ध्यान से देखना, कोई इतना कठिन नहीं है, बहुत ही इजी है, बस थोड़ा सा समझने की ज़रूरत है। देखिए ये उसके बाद देखिए इसको हमने दो फोल्ड कर दिया और आधे इंच की सिलाई पूरे में ही लगा देनी है। जैसे हमने पहले लगाई थी ना उसी तरीके से इसमें भी हमने पूरे में सिलाई लगा देनी है। उसके बाद देखिए हमने क्या करना है, हल्की हल्की सी छटाई कर देनी है इसमें, क्योंकि हमने ना जब गले बनाना होगा ना उस टाइम पे हमने सिर्फ एक पैर की ही सिलाई लगानी होती है। तो जो हम एक्स्ट्रा कपड़ा है ना इसको पहले ही कट कर देंगे, नहीं तो जो गला है ना वो अच्छा नहीं बनेगा। तो इस तरीके से पहले ही हमने इसकी थोड़ी थोड़ी सी पूरी में ही छटाई कर देनी है। उसके बाद हमने क्या करना है, हमने बनाना है गला। सबसे पहले हम आगे साइड का गला बनाएंगे। सूट को हमने देखिए सीधे रख लेना है और देखिए इस तरीके से हमने एक पैर की सिलाई देते हुए पूरे में ही सिलाई लगा लेनी है। गला बनाते वक्त ना इतना ध्यान रखना है कि जो ये हमारा सूट का कपड़ा है ना उसको हमने हल्के से खींचना है, अस्तर नहीं खींचेंगे, जो ऊपर का जो हमने अस्तर बनाया था उसको नहीं खींचेंगे, जो नीचे का कपड़ा है ना सिर्फ हमने उसी को ही खींचना है। देखिए ये मैंने हल्के हाथों से कपड़े को खींच के इस तरीके से दूसरे हाथ से दबा लिया है। फिर से देखिए थोड़ा सा और खींचेंगे और यहाँ पे देखिए दूसरे हाथ से दबाते हुए पूरे में ही ऐसे ही हमने सिलाई लगा लेनी है।
इस तरीके से ना हमारा परफेक्ट गला बन जाएगा। उसके बाद हमने क्या करना है, एक सिलाई ना ऊपर से लगा लेनी है देखिए, ताकि जो हमारा कपड़ा है ना अच्छे से बैठ जाए और जब हम फोल्ड करें ना अंदर की तरफ़ को तो ये आराम से फोल्ड हो जाए। उसके बाद क्या करना है, देखिए ये हमने अंदर की तरफ़ ना बैक साइड की तरफ़ को कपड़े को इस तरीके से फोल्ड करेंगे और एक हमने कच्ची सिलाई लगा देनी है। उसके बाद हमने इसके ऊपर तुरपन कर लेंगे। देखिए ये आगे साइड का हमारा गला बन गया है। अब हमने क्या करना है, देखिए उसके बाद ना हमने क्या करना है, पीछे का गला बनाना है। उसके लिए देखिए दोनों साइड के हमने कंधे ज्वाइंट करने हैं। कंधे देखिए हमने किस तरीके से ज्वाइन करने हैं। सबसे पहले तो हमने इनको अच्छे से मिला लेना है और उसके बाद देखिए जो ऊपर का कंधा है ना, हमने क्या करना है, इसको आधे इंच पीछे से रखना है। देखिए ये आगे को ना हमने आधा इंच कपड़ा छोड़ देना है। जब हम पीछे साइड का गला बनाएँगे ना, उसके लिए हमने कपड़ा चाहिए, इसीलिए हमने थोड़ा सा देखिए आधा इंच छोड़ दिया है। इस साइड को भी हमने ऐसे ही सिलाई लगानी है जैसे हमने इस साइड को लगाई है। देखिए ये आधा इंच कपड़ा छोड़ के रखा है हमने गले की तरफ। उसके बाद ना हमने इसको देखिए अच्छे से सिलाई लगा देनी है, अच्छे से पक्का कर लेना है इसको। और देखिए ये जो हमने आधा इंच कपड़ा छोड़ा था ना, उसके ऊपर देखिए इस वाले कपड़े को रख लेंगे और यहाँ पे अब हमने सिलाई लगा देनी है। देखिए ये सबसे पहले इसमें हमने कपड़ा ज्वाइंट कर लेना है, जो ये आधा इंच जो हमने कपड़ा छोड़ा था ना, इसी के लिए छोड़ा था। अब हमने क्या करना है, एक सिलाई ना इसके ऊपर से लगा लेनी है देखिए, ताकि जो हमारा कपड़ा है ना अच्छे से बैठ जाए और अब हम जब फोल्ड करेंगे ना तो ये आराम से फोल्ड हो जाए कपड़ा। उसके बाद हमने क्या करना है, देखिए जो ये हमने आधे इंच आगे से लगाई थी ना सिलाई, इसीलिए लगाई थी ये, ताकि जो ये हमारा ये वाला कपड़ा है ना इस तरीके से अंदर की तरफ हमने इसको फोल्ड कर लेना है और हमारा जो गला है अच्छे से सफाई से बन जाए। देखिए ये, और इस पर हमने कच्ची सिलाई लगा देनी है, बाद में मैं इसको तुरपन कर लूँगी। देखिए इस साइड को भी ना देखिए ये जो हमारा सिलाई वाला कपड़ा दिख रहा है ना, देखिए ये इसको हमने अंदर की तरफ कर लेना है, देखिए ऐसे, और इसके ऊपर से हमने कच्ची सिलाई लगा देनी है। देखिए उसके बाद हमने क्या करना है, इस पे लगाना है फिटिंग का निशान दोनों साइड पे ही। उसके बाद क्या करना है, फिटिंग का निशान लगा लेना है और उसके ऊपर सिलाई लगा देनी है, देखिए इस तरीके से। तो दोस्तों फिटिंग का निशान कैसे लगाना है और किस तरीके से अच्छी और परफेक्ट फिटिंग आएगी, उसके लिए ना मैं नेक्स्ट वाली वीडियो बनाऊंगी आप लोगों के लिए, क्योंकि क्या है ना वीडियो बहुत ही लंबी हो जाती है और उसमें मैं सारा कुछ बताऊंगी कि कैसे फिटिंग का निशान लगाते हैं और किस तरीके से फिटिंग अच्छी बैठती है और किस तरीके से जो हमने चुन्नट डाले हैं उनको हमने एडजस्ट करना होता है। सारा ही कुछ मैं नेक्स्ट वाली वीडियो पे बताऊंगी आप लोगों को। और देखिए अब हमने क्या करना है, हमने लगाना है बाजू पे निशान। देखिए बाजू का फिटिंग का निशान किस तरीके से लगाना है, सबसे पहले दो फोल्ड कर लेना है बाजू को, और मेरी ग्यारह इंच की बाजू है, देखिए गोलाई है जो उसकी मैं साढ़े पाँच इंच रखूँगी, और ऊपर ना मैंने देखिए ये साढ़े आठ इंच पे निशान लगाया है और अब हमें इन निशानों को मिला देना है।
और इसके ऊपर हमने सिलाई लगा देनी है। उसके बाद ना देखिए हमने जो बाजू है उसको सीधा कर लेना है और जो हमने सूट सिला है ना इसको भी हमने देखिए उल्टा कर देना है। देखिए बाजू हमने सीधी की है और जो सूट का कपड़ा है उल्टा है। उसके बाद ना हमने बाजू को इस पर ज्वाइन कर लेना है और इतना ध्यान रखना है जो हमने आधे इंच की छटाई की थी ना बाजू में, वो आगे साइड को आना चाहिए। तो इसीलिए मैंने बाजू में भी निशान लगा दिया था और सूट पे भी निशान लगा दिया था। देखिए इसको हमने इस तरीके से अंदर डाल देना है सूट के और इस तरीके से दोनों को ही मिला लेना है, बाजू को भी और सूट के कपड़े को भी, और इसके ऊपर हमने सिलाई लगा देनी है। उसके बाद देखिए थोड़ा सा हमने कपड़ा कट कर लेना है और यहाँ पे कंधे पे हमने इसको ज्वाइन करना होगा क्योंकि हमने ना वहाँ पे चिट बटन लगाने होंगे अंदर की तरफ। तो उसके लिए देखिए मैंने दो पीस कर लिए हैं और इस तरीके से हमने इसको फोल्ड कर लेना है और इस पर हमने एक सिलाई लगा देनी है। उसके बाद ना कंधे पे हमने अंदर की तरफ को इसको ज्वाइन कर लेना होगा डोरी को और इस पे बाद पे ना हमने चिट बटन लगा देना है। देखिए कंधे पे ज्वाइन करेंगे, देखिए यहाँ पे अंदर की तरफ से, और फिर से मैं बाजू में ना डबल सिलाई लगा दूंगी। अब जैसे मैंने इस साइड का बाजू ज्वाइन किया था ना, दूसरे साइड का बाजू भी ज्वाइन कर लूँगी उसी तरीके से। देखिए साढ़े पाँच इंच पे निशान लगा दिया और ऊपर मैंने साढ़े आठ पे निशान लगाया और दोनों निशानों को मिला दिया और उसके बाद इसके ऊपर से हमने सिलाई लगा दी। देखिए ये जो निशान लगाया था उसके ऊपर। उसके बाद देखिए ध्यान से देखिए बाजू हमने सीधा कर लिया है और जो हमारा सूट है ना वो हमने उल्टा रखा है और इसको देखिए अंदर की तरफ डालना है और इस तरीके से मिलाते हुए इस पर सिलाई लगा देनी है। जैसे हमने पहले वाला बाजू जोड़ा था ना वैसे ही दूसरा वाला बाजू भी जोड़ देना है। उसके बाद ना देखिए ये जो कंधे पे हमने डोरी को ज्वाइन कर लेना है। मैंने पहले बताया था ना यहाँ पे हमने बाद में चिट बटन लगाना है, तो मैं पूरे में इसको सिलाई लगा दूँगी। देखिए दोनों बाजू ज्वाइंट हो गए हैं। अब क्या करना है, जो नीचे की चौक है ना उसको फोल्ड करना है। मैंने ना पहले से ही इसको देखिए चौक को फोल्ड करके रखा है। देखिए ये आप लोग अपने हिसाब से चौक जितनी भी आपको चाहिए कम या ज़्यादा आप रख सकते हो। वैसे चौक रखने का जो हिसाब होता है ना, जैसे हमारी हिप मेरी चौवालीस है तो मैं यहाँ पे जो हिप रखना है बीस या बाईस रख सकती हूँ, बट मैंने यहाँ पे बीस ही रखी है। आप अपने हिसाब से रख लीजिए। और जो मेरी सूट की सिलाई है ना वो कंप्लीट हो गई है। आई होप आप लोगों को आज की मेरी वीडियो अच्छी लगी होगी। अच्छी लगे तो प्लीज़ दोस्तों लाइक शेयर comment कर दीजिए और अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब भी कर दीजिए। तो मिलते हैं इसी तरीके की अच्छी अच्छी वीडियो ब्लॉग के साथ। तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।